नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज एक फिल्म के बारे में बात करेंगे, नाम है Silence 2, पूरा नाम है Silence 2 the night owl bar shootout. Zee5 original की ये फिल्म है, Zee5 पर आप इसको देख सकते हैं। डायरेक्टर हैं अबन भरूचा देवहंस। दोस्तों Review की शुरुआत करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे कि यदि आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर ही कर लीजिएगा, क्योंकि वेब सीरीज़ और मूवीज़ के Review के साथ साथ आपको यहाँ मिलती है OTT की दुनिया की हर जानकारी। और इस फिल्म में भी आप देखते हैं एसीपी अविनाश वर्मा को, जिसकी भूमिका में है Manoj Bajpayee, और ये स्पेशल क्राइम यूनिट में काम करते हैं। फिर एक दिन इनको एक कॉल आती है कि नाइट आउल बार में एक शूट आउट हो गया है और 7-8 लोगों की निर्मम हत्या कर दी गई है और मरने वालों में एक नेता का पीए भी है, तो एक हाई प्रोफाइल आदमी भी उसमें था। फिर एसीपी वहां पहुंचते हैं, अपनी जांच शुरू करते हैं और उनको लगता है कि टारगेट वो नहीं था, कुछ और था, कहानी जो बताई जा रही है वो नहीं है, कुछ और ही है। फिर वो अपनी टीम के साथ इन्वेस्टिगेशन शुरू करते हैं और फिर उनके सामने कई सच्चाइयां आती हैं और इस कहानी की परतें धीरे-धीरे खुलने लगती हैं। दोस्तों इस फिल्म की जो कहानी है वो बेसिक तौर पे देखें तो ठीक है, और इस तरह का जो कोई क्राइम थ्रिलर होता है और ख़ास करके जिसमें मर्डर इन्वेस्टिगेशन हो रही होती है, तो उसमें जो जो चीज़ें हो सकती हैं वो सब यहाँ है। यानी कि एक शूट आउट हो रहा है, उसमें कई लोग मर रहे हैं, फिर कुछ सस्पेक्ट सामने आ रहे हैं, फिर एक कहानी सामने आ रही है, फिर संदेह किसी और पे हो रहा है और आखिर में खुलासा कुछ और ही होता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ हैं। इसके अलावा जो इन्वेस्टिगेशन की बारीकियां हैं वो भी आपको दिखती है कि मतलब, अ, हाथ में जो कोई कट लगा है वो कैसा है, या शूट आउट किस तरह से किया गया होगा, ठीक है, जो खून बिखरा है उसका पैटर्न क्या कहता है। तो ये सब चीज़ें जो है वो ठीक है और इस पर मेहनत की गई है। लेकिन इसके बाद भी इस फिल्म का रंग बहुत जमता नहीं है और इसकी वजह ये है कि यहाँ जो भी चीज़ें हो रही हैं उसमें बातचीत का एलिमेंट ज़्यादा है। देखिए, आप इन्वेस्टिगेट करिए, कुछ क्लू सामने आते हैं और उसके बाद दर्शक भी कुछ सोचते हैं, समझते हैं। तो यहाँ एक तो ये है कि हर चीज़ बता बता के की गई है, एक तरह से स्पून फीडिंग की जा रही है। दूसरा, जो इन्वेस्टिगेशन है वो इतनी फास्ट चल रही होती है और यहाँ हर कुछ एकदम तैयार ही मिलता है। मतलब कि आपको सीसीटीवी फुटेज खंगालनी है तो बस आपको एक चीज़ तैयार मिल रही है, आप कॉल रिकॉर्ड खंगाल रहे हैं या फिर आप कोई भी डेटा का एनालाइज कर रहे हैं तो रिजल्ट जैसे लगता है कि एकदम तैयार करके रखा हुआ था और आप तुरंत उस नतीजे पर पहुंच गए, फिर दो प्लस दो आपने चार किया, फिर चार की तरफ दौड़ पड़े। तो इस तरह से ये कहानी ज़्यादातर चलती रहती है और इसमें होता यह है कि इस कहानी में एज ए व्यूअर हम कभी इन्वेस्ट नहीं हो पाते, कभी इस कहानी में अंदर घुस नहीं पाते। और यहाँ जिस तरह से प्रेजेंटेशन है उसमें थोड़ी कमी लगती है कि ये फिल्म बहुत डीप नहीं जाती। मतलब कि ऐसा नहीं होता कभी कि आप एकदम खो जाए इस कहानी में, आपका सिर चकरा जाए कि आखिर हो क्या रहा है, क्यों यहाँ जब भी कुछ होता है फिर तुरंत कुछ और हो जाता है, फिर तुरंत कुछ और हो जाता है। और यहाँ जिस तरह से प्रेजेंटेशन है उसमें नाटकीयता भी आपको थोड़ा ज़्यादा दिखाई देती है और ये जो फिल्म है एक साधारण फिल्म ही बन करके रह जाती है। हालांकि जो इसके बेसिक एलिमेंट्स हैं, जो चेक बॉक्स है, वो सब ठीक है, आप मतलब जो भी चीज़ें देखें उसमें आप चेक मार्क लगा सकते हैं, लेकिन ये फिल्म बहुत आपको ऐसा ग्रिप नहीं करती है। लेकिन और यहाँ जिस तरह से इस फिल्म का अंत रखा गया है उसमें भी एक सरप्राइज रखा गया है। और जिस तरह से होता है कि भाई आप एक सस्पेक्ट क्रिएट करें, शक की सुई उसकी तरफ घूम रही है, लेकिन बाद में कहानी कुछ और निकलेगी, तो यहाँ भी ऐसा होता है। लेकिन यहाँ जो कहानी निकलती है वो आपको थोड़ा सा आकर्षित करती है, लेकिन जब हम असली मुजरिम तक पहुँचते हैं और जो उसकी साइकोलॉजी बताई गई है या जो उसका सोशल स्टेटस बताया गया है या जो उसकी प्रॉब्लम बताई गई है, वो भी बेहद ही सतही लगती है और इसमें भी गंभीरता का अभाव दिखता है। तो दोस्तों कुल मिलाकर के ये फिल्म एक तरह से आप चाहें तो टाइम पास के लिए देख सकते हैं, या फिर अगर आपको Manoj Bajpayee बहुत ज़्यादा पसंद है तो उनके लिए एक बार ये फिल्म आप देख सकते हैं। लेकिन बहुत उम्मीदें पाल करके नहीं देखिएगा कि कुछ बवाल आइटम हमारे सामने आने वाला है। और ये दोस्तों यहाँ बात करें अदाकारी की तो Manoj Bajpayee है यहाँ। तो Manoj Bajpayee तो ऐसे व्यक्ति है कि इनको जो भी रोल मिल जाए, जिस तरह का भी हो, वो जान तो डाल ही देते हैं और अपनी अलग छाप छोड़ते हैं। फिर यहाँ आपको Prachi Desai दिखती है, Sahil Vaid हैं या दूसरे भी कलाकार हैं, तो इन लोगों के लिए भी करने के लिए कुछ खास था नहीं। तकनीकी तौर पे यह फिल्म आपको ठीक दिखती है। और दोस्तों करीब दो घंटा बीस मिनट की ये फिल्म है, लेकिन इसमें कुछ डिस्टर्बिंग सीन्स भी हैं और गाली गलौज का भी इस्तेमाल किया गया है। और दोस्तों इस फिल्म को देख करके ना मुझे बहुत आकर्षक ये लगा, ना कुछ ऐसा लगा, तो मुझे लग रहा है कि एवरेज ही ये फिल्म है। और जो मेरी रेटिंग है वो है पाँच में से केवल 2.5 की। तो दोस्तों आज बस इतनी ही बात। आपको ये रिव्यू कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा, और आपने अगर ये फिल्म देखी है तो भी मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। धन्यवाद।